लालू प्रसाद यादव और नीतीश कुमार ने Bharatiya Janata Party के साथ ही नरेंद्र मोदी को भी जमीन पर ला दिया है। आने वाले लोकसभा चुनाव के लिए नरेंद्र मोदी और BJP को लालू और नीतीश ने घुटने टेकने पर मजबूर कर दिया है। यूं ही नहीं कहा जाता है, कहावत यूं ही नहीं है, एक बिहारी सब पर भारी, सौ पर भारी, जो भी कह लीजिए, लेकिन लालू प्रसाद यादव और नीतीश कुमार ने यह साबित कर दिया है। याद करिए आप, जब नीतीश कुमार विपक्षी एकता की मुहिम शुरू कर रहे थे, नीतीश कुमार इस बात को कह रहे थे कि वो विपक्षी दलों को एक मंच पर ले आएंगे। यही Bharatiya Janata Party के नेता थे, यही Bharatiya Janata Party के बड़े-बड़े नेता और प्रवक्ता थे जो नीतीश कुमार का मजाक उड़ा रहे थे। ये वही BJP के नेता थे जब नीतीश कुमार और तेजस्वी यादव अलग-अलग विपक्षी नेताओं से मिलने जाते थे तो खिल्ली उड़ाया करते थे नीतीश कुमार की। लेकिन आज स्थिति कहां पर पहुंच गई। जब पटना में पहली बैठक हुई इंडिया गठबंधन की, तो वही Bharatiya Janata Party है जो कहती थी कि अरे ये गठबंधन हो ही नहीं सकता, क्या लालू प्रसाद यादव और नीतीश कुमार के साथ आ जाने से कांग्रेस और तृणमूल कांग्रेस क्या एक मंच पर आ जाएगी? क्या पश्चिम बंगाल में लेफ्ट टीएमसी और कांग्रेस एक साथ आ जाएगी? दिल्ली और पंजाब में कांग्रेस और आम आदमी पार्टी आ जाएगी? बहुत सारे सवाल उठाया करते थे BJP के लोग। और BJP के लोगों को छोड़िए, BJP पोषित जो मीडिया है वो भी खूब सवाल उठाती थी और कहती थी बार बार कि नरेंद्र मोदी का कोई जोड़ नहीं है, नरेंद्र मोदी तो शेर हैं, शेर अकेला चलता है। अकेले चलने वाला शेर इंडिया गठबंधन को देखकर एनडीए की बैठक बुलाने लगा। जो शेर पार्लियामेंट में लोकसभा में दहाड़ कर कहा करता था एक अकेले मोदी से सब डर गए हैं, और अकेले मोदी जब इंडिया गठबंधन अस्तित्व में आया तो एनडीए की बैठक करने लगे। बात यहीं पर समाप्त नहीं होती, यही देश के प्रधानमंत्री हैं, इंडिया का नाम घमंडिया कर दिया इन्होंने। समझिए, प्रधानमंत्री पूरे देश के होते हैं, विपक्षी नेता भी इन्हीं के देश के हैं, लेकिन प्रधानमंत्री जी उनका उनको घमंडिया कहने लगे। घमंडिया के साथ साथ ईस्ट इंडिया कंपनी से उनकी तुलना करने लगे, आतंकवादी संगठन इंडियन मुजाहिदीन से तुलना करने लगे, पीएफआई से तुलना करने लगे, कहने लगे कि सबके नाम में इंडिया लगा हुआ है। समझिए कि इंडिया नामकरण जब हुआ, Bharatiya Janata Party उसी दिन से परेशान हो गई थी। खूब कोशिशें हुई कैसे इंडिया को घेरा जाए, इंडिया घिरने वाला है, इंडिया नाम ही ऐसा हो गया कि बोले तो बोले क्या, करे तो करे क्या, कहे तो कहे क्या। पूरे BJP आज इस स्थिति में आ गई है। और ये वही इंडिया गठबंधन है जब सर्वे आता है मूड ऑफ द नेशन, इकतालीस फीसदी और तैंतालीस फीसदी, मतलब इकतालीस फीसदी वोट इंडिया को। अब इंडिया की सीटें तय नहीं हुई हैं, उम्मीदवार तय नहीं हुए हैं, सीट शेयरिंग नहीं हुआ था, दूसरी बैठक ही हुई थी। दूसरी बैठक के बाद ही सर्वे आया, इकतालीस और तैंतालीस, इकतालीस परसेंट वोट इंडिया को और तैंतालीस परसेंट वोट एनडीए को, महज दो फीसदी का फर्क। ये दो फीसदी तीन फीसदी कब इधर का उधर हो जाए कोई नहीं जानता। हालांकि राहुल गांधी इस बात का दावा करते हैं कि साठ फीसदी वोट हमारे साथ है। और आपको बता दें कि ये वही प्रधानमंत्री हैं जिन्होंने सबको काम पे लगा दिया था। इंडिया गठबंधन के खिलाफ क्या-क्या नहीं कहा गया, भ्रष्टाचारी, वंशवादी, चोर, लुटेरा, डाकू, मतलब कोई ऐसे अलंकार नहीं थे जिनसे BJP ने इंडिया गठबंधन को बाकी छोड़ा। लेकिन आज इंडिया गठबंधन बढ़त बना चुका है। सिलेंडर के दामों में दो सौ रुपए की कमी दो बैठकों के बाद, ये इसी इंडिया गठबंधन की देन है। इतना दबाव में, इतने प्रेशर में मोदी सरकार पिछले नौ सालों में कभी नहीं आई थी। आप समझिए कि संसद का विशेष सत्र बुलाया जा रहा है। हालांकि खुले तौर पर, आधिकारिक तौर पर यह नहीं कहा गया है कि क्या होगा, लेकिन नया शिगुफा छोड़ दिया गया है। वन नेशन वन इलेक्शन, भाई वन नेशन और वन इलेक्शन, तो क्या यह सरकार बताएगी कि पार्लियामेंट से लेकर पंचायत तक के चुनाव होंगे? कहा जा रहा है नहीं, लोकसभा और विधानसभा के साथ होंगे। भाई देश में बहुत सारे चुनाव होते हैं, नगर निगम के चुनाव होते हैं, ग्राम पंचायतों के चुनाव होते हैं, सहकारी संस्थाओं के चुनाव होते हैं, बहुत सारे चुनाव होते हैं। लेकिन बात किसकी की जा रही है? पार्लियामेंट और असेंबली इलेक्शन की। अब लोग कह रहे हैं कि भाई प्रधानमंत्री जी को तो प्रचार मंत्री बनने का बड़ा शौक है और उम्र बढ़ती जा रही है, बूढ़े होते जा रहे हैं, कितना प्रचार करें, बहुत मेहनत करनी पड़ती है, इसलिए एक ही बार में सारा प्रचार हो जाए। अगर वन नेशन और वन इलेक्शन पर सरकार की नीयत साफ है, हालांकि कोई इसका जो है जो कह ले कि परफॉर्मा सामने नहीं आया है, लेकिन अगर सरकार की नीयत साफ है तो पार्लियामेंट से लेकर पंचायत तक के चुनाव को इसमें लाना चाहिए। पर हमें मालूम है ऐसा नहीं होगा। देश के पूर्व राष्ट्रपति का पहली बार राजनीतिक इस्तेमाल हमने देखा, देश के पूर्व राष्ट्रपति को इसमें ला दिया गया। रामनाथ कोविंद जी इस समिति के चेयरमैन हैं, वो लोगों की राय इकट्ठा करेंगे, लोगों से बात करेंगे भाई वन नेशन वन इलेक्शन पर। शुरुआती तौर पर तो बात बहुत सही लगती है, बहुत अच्छी लगती है कि भाई अरबों रुपए की बचत हो जाएगी, पर यह अरबों रुपए खर्च करता कौन है? कौन करता है ये अरबों रुपए खर्च? बार बार कहा जा रहा है कि राजनीतिक दलों का भी खर्चा बचेगा, तो कौन सा राजनीतिक दल है जो इतने बड़े पैमाने पर रुपए खर्च कर रहे हैं? नाम बताने की जरूरत है क्या? इसके साथ ही आपको बता दें कि जो लोग इंडिया गठबंधन का मजाक उड़ा रहे थे, लालू नीतीश ने उनको ऐसा झुकाया कि आज वो अपने गठबंधन की बैठक करने लगे। और इसके साथ ही आपको बता दें कि संसद का विशेष सत्र सिर्फ इसलिए बुलाया जा रहा है कि इंडिया गठबंधन की तीसरी बैठक और उसके बाद जो रिजोल्यूशन हुआ कि सब मिलकर चुनाव लड़ेंगे, अब सीट शेयरिंग पर भी चर्चा होगी, चौथी बैठक की बात चल रही है, संयुक्त रैलियां होंगी, जनसभाएं होंगी, राज्यों की राजधानियों से लेकर ब्लॉक जो प्रखंड के मुख्यालय हैं, ब्लॉक के मुख्यालय तक पर यह रैलियां होंगी और पूरा इंडिया गठबंधन एकजुट होकर आपको चुनाव लड़ता हुआ दिखाई देगा। और इसने इस कदर हिलाया सरकार को, खास तौर पर लालू प्रसाद यादव और नीतीश कुमार का नाम ले ले कि आज विशेष सत्र बुलाना पड़ रहा है। आप क्या सोचते हैं, अपनी राय जरूर बताइए। वीडियो अच्छा लगे शेयर करिए। धन्यवाद।